मकर राशि वालों का 8 फरवरी 2020 का संपूर्ण फलादेश। तो जय सिया राम दोस्तों, आइए सबसे पहले हम जानते हैं 8 फरवरी के पंचांग के बारे में। आज तिथि है चतुर्दशी, नक्षत्र है पुष्य और पक्ष है शुक्ल पक्ष, दिन है शनिवार। आज के दिन सूर्य उदय हो रहा है सात बज के पाँच मिनट में, सूर्यास्त है छः बज के पाँच मिनट में और आज का दिन काल है ग्यारह घंटे चौबीस सेकंड का। महीना है माघ और आज आपके लिए शुभ समय है बारह बज के तेरह मिनट से बारह बज के अंठावन मिनट तक और अशुभ काल है सुबह के सात बज के पाँच मिनट से आठ बज के तैंतीस मिनट तक और राहु काल शुरू होता है नौ बज के पचास मिनट से ग्यारह बज के तेरह मिनट तक। दिशा शूल है पूरब दिशा की ओर। तो ये था आज का पंचांग। अब हम जानते हैं आपके आज के दिन के बारे में, लेकिन उससे पहले आप इस वीडियो को पूरा देखें क्योंकि इस वीडियो के लास्ट में आपके लिए आज के दिन का अनोखा टोटका है, जिस टोटके को आजमा कर अपने समय को आप बेहतर कर सकते हैं। परंतु उससे पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, इसके बेल आइकन को ऑल पे ऑन कर दें। तो अब हम आगे बढ़ते हैं। मकर राशि वालों, आज आपके लिए भाग्यशाली रंग है केसरिया और पीला। भाग्यशाली अंक है आपके लिए चार यानी कि फोर। और स्वास्थ्य के लिहाज से आपका दिन बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार रहने वाला है। आज आपके बॉडी में ऊर्जा की कहीं कोई कमी नहीं रहने वाली है। किसी भी काम को पूरा करने के लिए आपका आत्मविश्वास आपका पूरा साथ देने वाला है। लेकिन साथ में आपको एक बात का ध्यान रखना होगा कि आपको काम के साथ-साथ आराम भी करना होगा। अगर आप आराम करेंगे तो आपका स्वास्थ्य बेहतर रहेगा और अगर आप आराम नहीं करते हैं तो थोड़ी बहुत दिक्कतें आ सकती है। परंतु दोस्तों, धन के लिहाज से आपका समय ज़्यादा अच्छा नहीं रहने वाला है। आज आप लोग फालतू के जगहों पे पैसे खर्च करने वाले हैं। आप पैसे वहां खर्च करने वाले हैं जहां से आपको कहीं कोई फ़ायदा नहीं है और वो बेकार की चीज़ें हैं। तो फालतू खर्च पर आज आप कंट्रोल करने का प्रयास करें, अन्यथा आपको धन की दिक्कत आज के दिन झेलनी पड़ सकती है। इस बात का आप ध्यान रखें। आज आपका पारिवारिक जीवन भी सामान्य रहने वाला है। हो सकता है तो घर परिवार की जिम्मेदारियां आज आपके ऊपर आ जाए और उन जिम्मेदारियों में आप थोड़े बहुत परेशान हो सकते हैं क्योंकि सारा काम आज के दिन आपको ही करना पड़ेगा। अगर आपके प्रेम संबंध की बात करें तो आपका प्रेम संबंध बहुत अच्छा है। जो भी लोग अपने प्रेमी के साथ छुट्टियां बिता रहे हैं, आज का दिन उनके लिए यादगार लम्हे की तरह रहने वाला है। वो लोग अपने आज के दिन को रोमांचक बनाने वाले हैं, आज के दिन को अच्छा बनाने वाले हैं। दोस्तों, अगर आपके कामकाज की बात करें तो आपका कामकाज भी सामान्य तौर पे अच्छा रहने वाला है। आज के दिन आप कुछ रचनात्मक करने का प्रयास करें और समय को बर्बाद नहीं करना है, इस बात को आप ध्यान में रखें। जिस भी काम में आप हाथ लगाते हो तो प्रयास ये करें कि मुझे इस काम को ख़त्म कर देना है और वो भी अच्छे से ख़त्म कर देना है। तो अब जानते हैं आपके उपाय के बारे में। उपाय ये है कि आज के दिन आपको भगवान सूर्य की पूजा करनी है, सूर्य चालीसा का पाठ करना है और साथ में उनकी आरती भी करनी है। ये उपाय अगर आप कर लेते हैं तो आपका दिन बेहतर हो जाएगा। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में। राधे राधे।